धान और गेहूं की फसलों के अलावा गन्ने की फसल से भी किसानों को अच्छी आमदनी होती है, लेकिन जरूरी यह है कि किसान अगर आधुनिक तकनीक से गन्ने की खेती करें तो किसान कम लागत में ज्यादा मुनाफा ले सकते हैं, क्योंकि परंपरागत विधियों से गन्ने की खेती करने में लागत ज्यादा और आमदनी कम होती है। उत्तर प्रदेश गन्ना शोध संस्थान के प्रसार अधिकारी डॉक्टर संजीव पाठक ने बताया कि किसान अभी तक परंपरागत विधियों से गन्ने की खेती करते आए हैं, लेकिन अब आधुनिक तकनीक से अगर गन्ने की खेती की जाए तो बेहद फायदेमंद होती है। उन्होंने बताया कि बात करें तो ट्रेंच विधि, रिंग पिट विधि या फिर सिंगल बड विधि से गन्ने की खेती की जाए तो किसान कम लागत में ज्यादा मुनाफा ले सकते हैं, बल्कि गन्ने के साथ सहफसली भी कर सकते हैं, जिसमें किसानों को कम समय में अच्छी आमदनी मिल पाएगी।
देखिए, परंपरागत विधि की बात अगर करें जिसमें हम नब्बे सेंटीमीटर पे कोण खोल करके रेजर से और गन्ने की बुआई करते हैं, तीन तीन आग के टुकड़ों की बुआई करते हैं, तो उसमें जो हमारा जमाव का प्रतिशत होता है वो मुश्किल से 40 से 45 परसेंट जमा होता है। और जो हमारी उपज होती है वो लगभग सात सौ आठ सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से पैदावार आती है, क्योंकि जमा ही कम होता है। और वहीं पे अगर हम ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई करते हैं तो यही जमाव बढ़ करके जा करके सत्तर से पचहत्तर परसेंट हो जाता है। अब आप देखिए कि जहाँ कहाँ चालीस से पैंतालीस परसेंट और कहाँ पे सत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट जमाव, तो सीधे सीधे जमाव में ही जब बढ़ोतरी हो जाती है तो पैदावार पर उस पर सीधा इम्पैक्ट पड़ता है। दूसरी चीज़, ट्रेंच विधि से जब हम गन्ने की बुआई करते हैं तो ट्रेंच विधि में जो टिलरिंग होती है, गन्ने में जो ब्यात होती है, उसमें जितने ब्यात होते हैं उसमें 80 परसेंट जो टिलर्स होते हैं वो गन्नों में परिवर्तित हो जाते हैं। ये एक खासियत होती है ट्रेंच प्लांटिंग की। और वहीं पे अगर हम परंपरागत विधि से बात करते हैं तो मुश्किल से चालीस परसेंट पचास परसेंट टिलर्स ही गन्नों में परिवर्तित हो पाते हैं। कारण उसका यह है कि जब हम ट्रेंच में गन्ने की बुआई करते हैं तो लगभग 25 से 30 सेंटीमीटर गहरी बुआई करते हैं और जमा होने के बाद टिलर्स जब निकल जाते हैं तो उसमें हम धीरे धीरे मिट्टी गिराते जाते हैं। तो इसका फायदा ये होता है कि टिलर्स एक समान निकलते हैं और जब हम मिट्टी गिरा देते हैं तो उसके बाद अवांछित कल्लों का निकलना बंद हो जाता है। और जब अवांछित कल्लों का निकलना बंद हो जाता है, जो हमारे पास वांछित कल्ले हैं उन्हीं की बढ़वार होती है, एक समान बढ़वार होती है, जिसका सीधा इम्पैक्ट हमारे उपज पे पड़ता है ट्रेंच विधि में। तीसरी चीज़ यह है कि जब हम ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई करते हैं तो हमारी पानी की भी लगभग पचास परसेंट बचत होती है, क्योंकि हम नालियों में गन्ने की सिंचाई करते हैं और ये टोटल नालियां जो होती हैं पूरे क्षेत्रफल की खेत के क्षेत्र लगभग चालीस से पचास परसेंट होती हैं। तो इसलिए हमारा सीधे सीधे लगभग पचास परसेंट पानी की बचत होती है ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई करने पर। और ये चीज़ परंपरागत विधि में नहीं है। परंपरागत विधि में हम फ्लड इरिगेशन करते हैं, पूरी तरह से खेत में पानी चलाते हैं, पूरा खेत खेत की सिंचाई करते हैं, उससे हमारा पानी भी अधिक लगता है।
और एक जो अहम फ़ायदा ये है कि गन, ट्रेंच विधि से जब हम गन्ने की बुआई करते हैं तो चार फीट, साढ़े चार फीट पे गन्ने की दो लाइनों के बीच की दूरी रखते हैं। उसमें हम कोई भी अंतर फसल बड़े आराम से ले सकते हैं। चाहे अगर शरद काल की बात करें तो आलू है, लहसुन है, मटर है, मसूर है, इनकी बुआई आप कर सकते हैं। अभी अगर बसंत काल की बात करें तो हम उसमें मूंग ले सकते हैं, उर्द ले सकते हैं, लोबिया ले सकते हैं। तो इससे हमें तीन चार महीने में, पाँच महीने में एक अतिरिक्त आमदनी का जरिया भी बन जाता है, क्योंकि गन्ने की जो फसल है वो लगभग बारह महीने की फसल होती है। तो बीच में हमें तीन चार महीने में एक अतिरिक्त आमदनी का जरिया भी बन जाता है अगर हम ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई करते हैं। ट्रेंच विधि में पैदावार की अगर बात करें तो ये किसान के अपने अपने मैनेजमेंट के ऊपर है। मिनिमम पैदावार हज़ार कुंटल से कम ट्रेंच विधि में नहीं आती है। अगर अच्छी अच्छा किसान है, अच्छी देखभाल कर रहा है ट्रेंच विधि में, तो 1200, 1500, 1800 कुंटल तक किसानों ने पैदावार लिया है ट्रेंच विधि में। अब अगर हम बात करें इसी के पैरेलल की रिंग पिट विधि की जो बात करें, रिंग पिट विधि में सबसे अधिक पैदावार होती है, लेकिन उसमें यह है कि अगर हमारे पास गड्ढा खोदने वाली मशीन नहीं है, पिट डिगर नहीं है, तो हमारी लागत अगर हम मैनुअली करते हैं तो हमारी लागत बढ़ जाती है। दूसरी चीज़, उसमें हम केवल मदर सूट लेते हैं, मात्र पौधे लेते हैं, टीलर्स नहीं लेते हैं, तो इससे हमारी जो बीज की मात्रा है वो लगभग डेढ़ गुना बीज हमारी हमारा लग जाता है। तो इसलिए ज़्यादा फिजिबल ये विधि नहीं हो पा रही है किसानों के बीच में। तीसरी चीज़ ये है कि हम इंटरक्रॉपिंग लेने भी में भी हमें दिक्कत होती है अगर हम रिंग पिट विधि से गन्ने की बुआई करते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें सिंगल बड विधि से बुआई करने की, तो सिंग आजकल चूंकि नई गन्ने की किस्मों का बीज बहुत ही कम मात्रा में है, तो ऐसी परिस्थिति में हम सिंगल बड विधि से गन्ने की बुआई करके और कम बीज में अधिक उसका क्षेत्रफल बढ़ा सकते हैं, क्योंकि जब हम सिंगल बड विधि से गन्ने की बुआई करते हैं तो हमारी बीज की जो मात्रा है केवल 20 से 22 कुंटल लगती है। वहीं पे अगर हम परंपरागत विधि से गन्ने की बुआई की बात करते हैं तो 60 कुंटल पैंसठ कुंटल बीज लगता है। ट्रेंच विधि में हमारा 70 से 75 कुंटल बीज लगता है। तो सिंगल बड विधि में हम 20 से 22 कुंटल बीज से ही हम एक हेक्टेयर गन्ने की बुआई कर सकते हैं। अगर हम नर्सरी तैयार करते हैं तो नर्सरी तैयार करने के लिए हमें एक हेक्टेयर में लगभग पच्चीस हज़ार पौधों की जरूरत पड़ती है। उसके लिए हमें बीस बाईस कुंटल गन्ना हमारे पास पर्याप्त होता है, उतनी आंखें बड़े आराम से उसमें मिल जाती हैं। उसकी हम नर्सरी तैयार कर लें। नर्सरी बीस पच्चीस दिन की जब हो जाए तो खेत में रोपाई कर देते हैं। रोपाई करने के बाद जब तुरंत किसानों को यह ध्यान रखना चाहिए कि जब हम नर्सरी वाला पौधा खेत में रोपाई करें तो ज्यों ही हमारी रोपाई पूरी हो जाए सीधे पीछे से पानी जरूर लगा दें, क्योंकि टेम्परेचर अधिक हो रहा है। पीछे से पानी लगा देंगे तो पौधे सेट हो जाएंगे और पौधे जब सेट हो जाते हैं तो एक सप्ताह बाद आप प्रति पौधा दो से तीन दाना चार दाना यूरिया डाल दीजिए, तो आप देखेंगे कि बड़े तेजी से पौधों की बढ़, बढ़वार होगी। तो सिंगल बड विधि से आप डायरेक्ट प्लांटिंग भी कर सकते हैं। नर्सरी अगर आप नहीं तैयार कर रहे हैं, समय से गन्ने की बुआई कर रहे हैं, तो डायरेक्ट भी, भी बुआई कर सकते हैं, उसमें भी आपकी बीज की बचत होती है और कम बीज कम क्षेत्रफल में अधिक मल्टीप्लिकेशन हो, होता है। मैं अपने किसान भाई को बताना चाहूँगा कि जहाँ पे परंपरागत विधि से केवल दस गुना सीड का मल्टीप्लिकेशन होता है, बीज का संवर्धन होता है, वहीं पे सिंगल विधि बड विधि से पचास से साठ गुना बीज संवर्धन होता है। तो ये इस लिहाज से ये विधि और भी अच्छी है, कम बीज में अधिक पैदावार लें। और जब हम सिंगल बड विधि से नर्सरी से तैयार करके रोपाई करते हैं तो उसमें टिलरिंग भी अच्छी होती है, कल्ले भी ज़्यादा निकलते हैं, तो ओवरऑल हमारी पैदावार भी बहुत अच्छी होती है। तो कुल मिलाकर के हमारी जो परिस्थिति है उस हिसाब से अगर हमारे पास बीज कम है तो आप सिंगल बड विधि से गन्ने की बुआई कर सकते हैं। हमारे पास संसाधन है, ट्रेंच ओपनर है और रिंग पिट डिगर है तो हम ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई कर सकते हैं। रिंग पिट डिगर है तो रिंग पिट विधि से गन्ने की बुआई कर सकते हैं। ये सभी तो अब हमें परंपरागत विधियों को छोड़ करके ये जो कई विधियां जो हमने चर्चा किया, इस पे अगर किसान भाई बुआई करें तो लागत भी हमारी कम आएगी और पैदावार भी हमारी डेढ़ गुना दो गुना होगी।